हेलो गाइस, तो कैसे हो, क्या चल रहा है? तो आपका मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं 2015 की Telugu language romantic comedy film size zero का, जिसको हिंदी डब वर्जन में सेम नाम यानी कि size Zero के नाम से रिलीज किया गया है। इस फिल्म को तेलुगु लैंग्वेज के साथ साथ तमिल लैंग्वेज में भी इंजी इदुप्पलगी के नाम से रिलीज किया गया था। इस फिल्म को डायरेक्ट किया हुआ है प्रकाश कोवेलामुडी ने। फिल्म के लीड रोल में देखने को मिलेंगे Anushka Shetty, Arya और सपोर्टिंग कास्ट की बात करें तो Prakash Raj, Sonal Chauhan, पवनी गंगी रेड्डी और Urvashi. कहानी की बात करें तो स्वीटी, जिसका रोल प्ले कर रही है Anushka Shetty, जो एक क्यूट लुकिंग गर्ल है, लेकिन उसका वेट ज़्यादा ही ओवर है और इस इश्यू के चलते उसकी शादी नहीं हो रही है। उसकी माँ ने कई प्रयत्न किए हुए, लेकिन हर बार उसको रिजेक्शन मिलता है। इस रिजेक्शन की वजह से स्वीटी काफ़ी डिसअपॉइंट हो जाती है और वो फिलहाल में शादी ना करने का सोचती है। और इसी समय के दौरान वो अभी नाम के लड़के से मिलती है, जिसका रोल प्ले कर रहे Arya, जो एनआरआई है और डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाने के लिए आया हुआ है। स्वीटी अभी के प्यार में पड़ जाती है और उसके क्लोज आने की कोशिश करती है, लेकिन फिल्म में ट्विस्ट यही आता है, अभी को अपनी क्लोज फ्रेंड सिमरन के लिए थोड़ी बहुत फीलिंग आने लगती है। सिमरन का रोल प्ले करे Sonal Chauhan. सिमरन स्टाइलिश, मॉडर्न और साथ ही में जीरो साइज फिगर वाली लड़की है। स्वीटी इन सभी चीज़ों को देखकर डिसअपॉइंट हो जाती है और इस बार भी रिजेक्शन ना मिले और अभी को पाने के लिए वो डिसाइड करती है कि वो वेट रिड्यूसिंग प्रोग्राम को ज्वाइन करेगी और वेट रिड्यूसिंग प्रोग्राम का नाम है size Zero. अब स्वीटी सक्सेसफुली क्या अपना वेट कम कर पाएगी, साथ ही में इस समय के दौरान उसके सामने जो प्रॉब्लम आ रही है वो क्या है, वो उसके सामने किस तरह से लड़ेगी और क्या वो अभी का दिल जीत पाएगी, यही सब बातें फिल्म की कहानी बनाती है। इन सभी चीज़ों को देखने के लिए आपको पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी। फिल्म के स्क्रिप्ट में ज़रूर एक यूनिकनेस नज़र आ रही थी। फिल्म के डायरेक्टर है प्रकाश कोवेलामुडी। फिल्म में जिस तरह से स्टोरी, Star Cast और परफॉर्मेंस के ऊपर डायरेक्टर ने अपनी मैनेजमेंट दिखाई हुई है वो काफ़ी बढ़िया है। उन्होंने इस फिल्म को डिसेंट मैनर में नरेट किया हुआ था। डायरेक्टर ने फिल्म के फर्स्ट हाफ में काफ़ी बढ़िया मोमेंट्स निकलवाए हुए थे, जो लाइट हार्टेड मोमेंट्स थे, साथ ही में जिस तरह से एंटरटेनमेंट देखने को मिलता है, जो कॉमेडी एंगल था, साथ ही में जो ब्यूटीफुल इमोशंस देखने को मिलते, उन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से एग्जीक्यूट किया हुआ था। वो सभी चीज़ें हमें बढ़िया तरीके से कनेक्ट करती है, एंगेजिंग रखती है। और साथ ही में अनुष्का का जो कैरेक्टर था उसको जिस तरह से कैरेक्टराइजेशन डायरेक्टर ने किया हुआ था, उसको जिस तरह से हमारे सामने पेश किया हुआ था, वो सभी चीज़ें अच्छी नज़र आ रही थी। Anushka Shetty के कैरेक्टर को जिस तरह से स्टाइल किया हुआ था, साथ ही में जिस तरह से उनके कैरेक्टर के ऊपर जो कॉस्ट्यूम डिजाइन किए हुए थे और इन सभी चीज़ों को मिलाकर उनको परफेक्ट क्यूट लुक दिया हुआ था और वो लुक कैरेक्टर के हिसाब से काफ़ी बढ़िया नजर आ रहा था। वो चबी लुक हमें ज़रूर कन्विंस कर जाता है। इसके अलावा डायरेक्टर ने फर्स्ट हाफ में काफ़ी ध्यान रखा हुआ है स्क्रिप्ट के साथ और अच्छी तरह से हमें कनेक्ट करने की कोशिश की हुई है। लेकिन डायरेक्टर अपने सेकंड हाफ में फेल होते हुए नजर आते हैं। उन्होंने एक फ्लैट नोट के साथ सेकंड हाफ नरेट किया हुआ था। सेकंड हाफ में जिस तरह से जो सभी चीज़ें दिखाई हुई है वो फर्स्ट हाफ के मुकाबले उतनी कन्विंसिंग नजर नहीं आ रही थी। सेकंड हाफ में अपना फोकस घुमाते हुए नजर आ रही थी फिल्म। जिस तरह से नरेशन दिखाया हुआ है फर्स्ट और सेकंड हाफ का, वो काफ़ी डिफरेंट पड़ता हुआ नजर आता है। फर्स्ट हाफ में फिल्म की स्टोरी को अच्छी तरह से हमारे सामने पकड़ के दिखाने की कोशिश की हुई है, लेकिन सेकंड हाफ में डायरेक्टर का नरेशन में काफ़ी ज़्यादा हद तक ग्रिपिंग छूटती हुई नजर आती है, जिसकी वजह से सेकंड हाफ थोड़ा बहुत स्लाइटली हमें डाउन होता हुआ नजर आता है। फिल्म के फर्स्ट हाफ में जो इमोशन दिखाए हुए थे, जो क्यूट मोमेंट्स दिखाए हुए थे, जो क्यूट लव स्टोरी देखने को मिलती है, उन सभी चीज़ों को फिल्म के सेकंड हाफ में काफ़ी बिगाड़ा हुआ है। कुछ अननेसेसरी सीन्स थे, खास करके जो size zero weight loss programme दिखाया हुआ है वहाँ पे ऐसे कुछ अननेसेसरी सीक्वेंस देखने को मिलते हैं जिसकी ज़रूरत नहीं थी। उन सभी चीज़ों की वजह से जो इमोशनल एंगल था फिल्म का, जो क्यूट लुकिंग लव स्टोरी नज़र आ रही थी, उन सभी चीज़ों पे पानी फेरता हुआ नज़र आता है। साथ ही में फिल्म के सेकंड हाफ में साइज ज़ीरो वाले प्रोग्राम को छोड़ भी दे तो कुछ ऐसे अनवांटेड सीन्स देखने को मिलते हैं और इसके अलावा कुछ दूसरे ऐसे इमोशंस देखने को मिलते, वो सभी चीज़ें फिल्म के सेकंड हाफ को फीका करती हुई नज़र आती है। उन सभी चीज़ों को बदल देना चाहिए था या तो रखना ही नहीं चाहिए था। फिल्म का फर्स्ट हाफ इसलिए बेहतर था क्योंकि उसमें सिंप्लिसिटी थी, रोमांस था, क्यूटनेस थी, जो फिल्म के सेकंड हाफ में पूरी तरह से लॉस्ट होती हुई नजर आती है। फिल्म की सिनेमेटोग्राफी अच्छी थी, कैमरा वर्क खास करके जो Anushka Shetty का कैरेक्टर था उसके अराउंड जिस तरह से हमारे सामने पेश किया हुआ है वो सभी चीज़ें बढ़िया थी। Anushka Shetty और उसके सराउंडिंग जितनी भी चीज़ें हो रही थी उसको अच्छी तरह से हाईलाइट करके दिखाया हुआ है। स्क्रीन प्ले की बात करें तो फर्स्ट हाफ अच्छा था, लेकिन सेकंड हाफ आपको आसानी से let down कर देगा। एडिटिंग बढ़िया थी, स्मूथ थी। म्यूजिक स्कोर जिस तरह से किया हुआ है वो बढ़िया था, वो फिल्म के मूड को अच्छी तरह से कैप्चर कर रहा था। इसके अलावा बात करते हैं फिल्म के परफॉर्मेंस की, तो फिल्म की लीड एक्ट्रेस यानी कि Anushka Shetty, इस कैरेक्टर यानी कि स्वीटी के कैरेक्टर को देखते हमें ऐसा ही नजर आता है कि ये कैरेक्टर Anushka Shetty के अलावा दूसरी कोई हीरोइन इतनी बेहतरीन तरीके से पुल ऑफ ना कर पाती। इस कैरेक्टर को जिस तरह से उन्होंने हमारे सामने पोर्ट्रे किया हुआ है वो आसानी से हमें कनेक्ट कर लेती है। उनके जो इमोशंस थे, उनकी जो स्टोरी थी, उसके साथ हमें Anushka Shetty उस कैरेक्टर के साथ बढ़िया तरीके से जोड़ लेती है। फिल्म में जिस तरह से उन्होंने अपने कैरेक्टर के लिए जो वेट पुट ऑन किया हुआ था, साथ ही में जिस तरह से उन्होंने उसके ऊपर अपने कैरेक्टर के ऊपर जो बॉडी लैंग्वेज थी उसके ऊपर काम किया हुआ था, वो सभी चीज़ें आसानी से हमें स्क्रीन पे दिखाई देती है। Anushka Shetty ने एक शानदार क्लीन परफॉर्मेंस दी हुई है। उनकी परफॉर्मेंस की वजह से ही फिल्म एक काफ़ी मजबूत तरीके से खड़ी रहती है। Arya जो अपने सपोर्टिंग रोल में काफ़ी क्लीन नज़र आ रहे थे, जिस तरह से उन्होंने और उन्होंने अपने कैरेक्टर को बढ़िया तरीके से डिलीवर किया हुआ है। Prakash Raj जो एक यूनिक कैरेक्टर प्ले करते हुए नजर आते हैं और एक बार फिर वो अपने रोल के साथ, अपने कैरेक्टर के साथ एक इम्प्रेसिव परफॉर्मेंस देते हुए नजर आते हैं।
Sonal Chauhan, जिनको इस फिल्म में एक ग्लैमरस अवतार के लिए लिया गया था, जिस तरह से उन्होंने अपने कैरेक्टर में काम किया हुआ है वो अच्छा था। जब भी वो स्क्रीन पे दिखाई देती तब हमारा ध्यान उनकी तरफ आसानी से खींचा हुआ रहता है। उनका स्क्रीन प्रेजेंस फिल्म में अच्छा नजर आ रहा था। इसके अलावा Urvashi, जो Anushka Shetty का माँ का रोल प्ले करते हुए नजर आती है और अपने रोल में वो काफ़ी इंप्रेसिव थी, वो हमें हंसाने में ज़रूर कामयाब रहती है। वो अपने सभी इमोशन के साथ अपने कैरेक्टर में एक बढ़िया सा परफॉर्मेंस देते हुए नजर आती है। तो कुल मिला के बात करें तो size Zero फिल्म एक यूनिक स्क्रिप्ट के साथ साथ ही में कुछ इंटरेस्टिंग, फनी और light hearted comedy moment, romantic moments के साथ बनाई गई फिल्म है, जहाँ पे फिल्म का प्रीमाइस काफ़ी बढ़िया था, फिल्म का फर्स्ट हाफ भी काफ़ी शानदार था, सभी एक्टर की परफॉर्मेंस भी काफ़ी शानदार थी। लेकिन फिल्म का सेकंड हाफ जहाँ पे नरेशन में थोड़ी कमी रह गई थी और इसके अलावा फिल्म की स्क्रिप्ट जो हमें प्रिडिक्टेबल नजर आ रही थी, आसानी से पता चल जाएगा कि फिल्म में आगे क्या होने वाला है। अगर आप इन एक दो पॉइंट्स को इग्नोर करोगे तो मैंने आपको जो पहले बताए वो सभी चीज़ें ज़रूर मज़ा देगी। तो मैं 2015 की Telugu language romantic comedy film size zero को 6.5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग देता हूँ। कुल मिला के कहे तो size Zero एक ऐसी मूवी है जहाँ पे अनुष्का की एक स्टनिंग परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी और, और उनकी ये परफॉर्मेंस और साथ ही में जो फील गुड मोमेंट्स थे, यही सब चीज़ें जो फिल्म के प्रति हमें आसानी से एंगेजिंग रखती है। हाँ, फिल्म का सेकंड हाफ और प्रिडिक्टेबल स्क्रिप्ट को आपको इग्नोर करना पड़ेगा, तो ये फिल्म आप ज़रूर देख सकते हो, तो फिल्म पसंद आएगी। तो बस गाइस आज के रिव्यू में इतना ही था। आई होप आपको ये रिव्यू पसंद आया होगा। अगर रिव्यू पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और फिल्म देखने के बाद हमें कमेंट करो कि आपको ये फिल्म कैसी लगी। तो और भी ऐसे नई साउथ इंडियन मूवी के हिंदी रिव्यू के लिए, अपकमिंग साउथ इंडियन मूवीज की न्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.